नमस्का दोस्तों आज के क्लास में आपको जो पहले मैंने प्रीविएस वीडियो डाला था यूटूब पर TFT स्क्रीन की वर्किंग के उपर उसके कॉंसर्ट को एक्स्प्लेन करते हुए उसके कंटिनुएशन में यह एक वीडियो है जिसमें हम लोग टी एफटी पैनल्स जो डबल डिवन पैनल है डबल डिवन पैनल पैनल कैसे काम करता है ठीक है और यह वीडियो तीवी टीवी रिपेर टेक्नीशियन लाप्टॉप टेक्नीशियन्स desktop monitor के skin को repair करने वाले लोग और even mobile phone को skin को repair करने वाले लोग refer कर सकते हैं क्योंकि यह एक general class है जो भी मैं चीज़ में बता रहा हूं general है सभी TFT skin के लिए यह valid है ठीक है कोई ऐसा नहीं है कि मैं सिफ TV के लिए बता रहा हूं ठीक है जितने भी तरह के false हैं आप उन सभी false को visualize कर सकते हैं theoretically जैसे आप modification करते हैं आप modification क्या करते हो कि आज कल काफी सारे TV screen में problem ही आता है कि एक side display fine है दूसरे side display नहीं आ रहा है आप PCV पे cut करते हो दूसरे side जहां डिस्प्ले नहीं आ रहा है उस side से drive करने में problems आते हैं ठीक है problem क्या है horizontal line रह जाएगा या दुनों तरफ जो है picture same नहीं हो गए brightness same नहीं हो गए LG में आपको देखने को मिलेगा आपको 4K panels में Panda में देखने को मिलेगा ठीक है तो आखिर क्यूं है ऐसा क्यूं होता हम लोग इसको कैसा rectify कर सकते हैं इसका कहां पर यूज होता है उस चीज को हम लोग संजाएं कि इसका यूज क्या है ठीक है तो ब्रीफली मैं इस सारे concept को अच टच करूंगा एक ठीक है लेकिन previous वीडियो को आप जरूर रेफर करिए फिर भी मैं इस class में अपने previous वीडियो को जो important concept है उसको मैं इस class में फिर से repeat करूंगा और उस पर build-on होके जो आज की class है double driven double driven circuit को हम लोग समझें ठीक है resistance compensation क्या होता इसके बारे में समझेंगे हम लोग ठीक है तो start करते हैं हम लोग class तो लेट्स स्टार्ट विद्ध वेरी बेसिक ब्लॉक डाइडाम कोई भी स्क्रीन देखें यह जो class है मेरी यह TFT स्क्रीन के उपर है दुनिया की कोई भी टी एफटी स्क्रीन पर यह जो concept मैं बता रहा हूं यह valid है ठीक है स्क्रीन लेकिन जो मैं refer करूंगा वह mostly TV के स्क्रीन को करूंगा ठीक है लेकिन आप इस concept को यूज कर सकते हैं अधर स्क्रीन पर यह तो आज कल जो स्क्रीन आ रही है 4K resolution का screen होता है 4K है 8K है ठीक है वह किस तरह का screen अवे लेवल है या zip panel ठीक है gate on array या gate in panel ठीक है अब इस panel के अंदर क्या होता है दो पार्ट होता है मैंने पहले लिए के class नहीं बताया था इस panel के अंदर दो पार्ट है एक पार्ट है हमारा डिस्प्ले एरिया जहां पर picture आपका picture या video आप देखते हैं और एक पार्ट है आपका non display एरिया ठीक है डिस्प्ले डिये और ंडिये डिस्प्ले एरिया तो वह हिस्सा है जहां पर जहां पर आपको वीडियो पिक्चर दिखता है जहां पर यह pixels पैनल के अंदर पिक्सल्स रिसाइड करते हैं यहां पर पिक्सल होता है ठीक है यह पिक्सल इसके अंदर बना होता है और इस हिस्से में क्या होता है डिये ड्रायवर आप देखिए कुछ ट्रैक्स तो जो इसको प्रोसेस करेगा और वो इधर चला जाएगा ठीक है और कुछ सिगनल होते हैं जो चिप को बाईपास करते हो अंदर घुच जाता इसे ठीक है बाइपास करते अंदर और जो जातां एस्थ Jeśli यह जो ट्रैक्स है यह है गेट ड्राइवर के सिंगल गेट ड्राइवर के सिंगल इसी तरीके से आपका यह इधर यह जो इसी यह अहा पर यह पिक्षर बनते हैँ अब हम एक पिक्षल सबसे इंप्रटन क्या है पैनल को समझने लिए पैंगो को समझे के लिए सबसे इंपॉर्टन है वह एक पिक्सल का ब्लॉक डियाग्राम समझना है अगर आप इस एक पिक्सल के ब्लॉक डियाग्राम को अगर आप समझ जाते हैं तो आप problem आपको हर problem समझ माने लगए क्योंकि basically कोई भी जो picture या वीडियो बनता वो इस pixel पर बनता है ठीक है अगर आप एक pixel को आप उसकी working को समझ जाओगे तो आप पूरे problem को आप उस पर visualize कर सकते हैं ठीक है तो हम इस एक pixel की circuit diagram को समझते कि एक pixel कैसे work करता है ठीक है तो यह एक पिक्सल का ब्लॉक डाइराम है जो कि मैंने पहले के क्लास में भी पहले के वीडियो में भी मैंने यह चीज बताया हुआ है अब फिर से मैं यहां पर एक वार्ट ड्रो कर देता हूं ठीक है यह देखें यह कि यहां पर मैं और इसमें डाग्राम में बना हुआ है डेटा लाइन और स्कैल नहीं डेटा लाइन कहां से आ रहा आपका डेटा लाइन आ रहा है एक मैंट डेटा लाइन जो है आपका थोड़ी सी इसमें से वर्क करने में अदिकत हो रही है ठीक है डेटा लाइन यह डेटा लाइन है और यह स्कैन लाइन है कि करार को एक बार मैं चेंज कर लेता हूं थीक है अब थीक है यह ब्लोक डाइयराम एक पिक्सल का है इसको मैं एक्सपलेन करता हूँ जो fort में मैंने आपको प्रिवियस फोटो में मैं दिखाया था यह पैनल के अन्दर यह ऐसा पिक्सल बने होता है ठीक है डिस्फलेय आरिाम और नॉन डिस्प्लेयर यहां में आपका ड्राइब बना होता है ठीक है तो यह जो ट्रैक है यह जो मैंने आपको बताया तो यहां पर कॉफ लगा होता है ठीक है ऐसे ऐसे दो कॉफ लगे होते हैं और कॉफ पर चिप लगे होते हैं तो यह जो सीनल्स यह चिप जो प्रोसेस करता होता हो यह डारेक्टली कनेक्ट्ट होता डेटा लाइन से मतलब यह जो ट्रैक है डेटा लाइन का वह आपका कोफ है कोफ पर सी यो जी Whew बना हुगा वुच्चिप से डारेक्तली कनेक्ट यह ठीक है और यह स्कैन स्कुआ जात गेट लाइन भी बन्सक्राइब गेट लाइन फिर यह गेट लाइन काहां से कनेक्टेड था है मैंने क्या बहुत है खुश्चिक नहों स्थव आपको यह चिप प्रोसेस करें यह जो कि डेटा लाइन से कनेक्टेड है यह यह ब्लॉग डाइराम हो वह एक पिक्सल का वही इस पिक्सल का ठीक है और जो और यह जो लाइन है वह लाइन ऐसा है देखिए मैं फिर से इस पर ड्रॉ करेंगे बताता हूं कि इसको मिटा देता हूं देखिए अब फिर से आप देखिए यह जो पैनल बना हुआ है इस पैनल में दो हिस्से होता है पैनल में डिस्प्ले रिया और नन डिस्प्ले रिया डिस्प्ले रिया के अंदर पिक्सल्स बने होता है ठीक है पिक्सल क्या है R, G, B, R, G, D, ठीक है? R, G, B R, G, और एक non-display रही है, non-display इस हिस्से में क्या होता है, gate driver होता है, ठीक है? अब यह जो line है, यह जो track है, यह track तो आपका cough से आ गया, cough पे जो COG है, वो इससे आ गया, ठीक है? और जो बाकी जो signal है, जो gate drive का signal होता है, वो आपके यहाँ पे ऐसे reside करते हैं, वो रहते हैं यहाँ पे, ठीक है? और इस तरह का chip बना होता है, अब यह मैंने ऐसे ऐसे rectangle type का chip बना दिया है, लेकिन इसको अगर आप laser machine से देखो गया, यह काफी सारा structure होगा, ठीक है? यह जो यह एक block दिखाया है, मैंने यह इस तरह का block नहीं बना होगा, इस block के अंदर काफी हिस्से होगए, ठीक है? यह basically यह जो, मैं पार बेटर explain करता हूँ इस चीज को, यह gate driver को मैं एक बार दिखा जेता हूँ, कि gate driver कैसा होता है, ठीक है? आप मेरे previous classes में देखते होगे, कि gate के signal कौन कौन से होते हैं, clock के होंगे, तो CLK1 वो depend करता है, कितना clock है, अगर आपका बड़ा पैनल है, ज्यादा clock होगा, छोटा पैनल है, कम clock होगा, ठीक है? तो हम एक एजिम करते हैं, कि यह पैनल में चार clock है, तो यह सारे clock आपके, तीन, चार, यह सारे clock, अच्छा, पहला clock जो होगा, किसी भी पैनल को आप देख लेना, CLK1 सबसे लास्ट में होगा, अच्छा, यह double driven पैनल है, तो इस तरह का आपको non display रिया में जो है, यह सारे non display रिया में रहता है, यह मैं आपको left side का बता रहा हूँ, यह left side है, ठीक है यह left side है, उसी तरह right side में भी बना होगा, ठीक है, right side में भी आपके ऐसे clock बने होंगे, ठीक है जी, तो CLK1, कोई भी पैनल हो, किसी भी manufacturer का पैनल हो, CLK1 सबसे last में मिलेगा आपको, CLK1, CLK2, CLK3, CLK4, यह तो होगे, आपके clock, उसके बाद कौन से signal मिलते हैं, VGH, constant voltage होगे, VGH होगा, VGL होगा, ठीक है, STV भी signal होता है, STV depend करता है, कई सारे पैनल में तो वो clock के पहले होगा, ठीक है, STV, STV का मतलब होता, start vertical, इसका भी मैं आपको concept बरता हूँगा, कि STV का role क्या है, ठीक है, STV, या तो यह STV आपको यहाँ मिलेगा, या इस side मिलेगा, ठीक है, डिपेंड करता है, पैनल कैसा, LG के पैनल में STV आपको इधर मिलेगा, ठीक है, यह STV का track इधर रहेगा, मतलब, इधर का मतलब है, पैनल का outside, कई सारे पैनल में आपको STV बिलकुल इधर मिलेगा, ऐसे AEO के पैनल में जाओ, उसके पैनल में जाओगे, आपको बिलकुल side मिलेगा, LG में जाओगे, यह STV आपको इधर मिलेगा, ठीक है, तो कैसे पैचाने हैं कि STV इधर है या उधर है, इसका भी मैं आपको बताऊंगा, STV हो गया, clock हो गया, VGH हो गया, VGL हो गया, अच्छा, कई सारे और और भी signal होते हैं, VGH odd होता है, ठीक है, VGH odd, VGH event, ठीक है, उसी तरीके से इधर भी आप बनाओगे, VGH odd, VGH event, ठीक है, और उसके बाद आपका यहाँ पर सरकीटरी बना रहेगा, यह तो मैं एक सिंपल सरकीटरी बना दिया, लेकिन यह सरकीट को अगर आप जब लेजर के लेंस से देखेंगे, तो आपको बड़ा सरकीट दिखेगा, यह बैसिकली यह सरकीट है, एक सिफ्ट रिजिस्टर है, ठीक है, अब यह सिफ्ट रिजिस्टर कैसे बन्दा, इसको भी हम लोग अपने फॉदर वीडियो में दे सिफ्ट रिजिस्टर समझो, इधर भी आप सिफ्ट रिजिस्टर बना लो, ठीक है, सिफ्ट रिजिस्टर 1, सिफ्ट रिजिस्टर 2, सिफ्ट रिजिस्टर 3, बेसिकली यह सिफ्ट रिजिस्टर एक टांजिस्टर और कैपैसिटर का नेट्वर्क होता है, या तो यह पास ट twin transistor one capacitor होगा या 13 transistor one capacitor होगा या आठ transistor one capacitor 8 T1 C 4 T1 C 13 T1 C 5 T1 C ऐसब shift register का structure हैasis ठीक है मतलए एक shift register past transistor एक capacitor से बनते है अभी क्लास में इसके circuit को दिखाऊंगा लेकिं एक्स्प्लेन में इस क्लास में नहीं करोंगा कि यह लंबा क्लास होने वाला फिर ठीक है तो अभी हम लोग क्या कर रहा है यह सारा सीगनल जो है शिफ्ट रेस्टर में जाएगा एक करके यह अच्छा एक चीज़ आप यह देखो यह जो सारे ट्रैक जाता ने यह मूटा ट्र इसे निकमें पतल होका है यह वाला ट्राक पतला होगा यह वाला ट्रेक मोटा होगा क्योंकि देखो सारे यह प्रीस क्लॉपर यह पीसी पीसी भीसे ज़िए ठीक है आपको पता है ऐसा तार जिसमें ज्यादा करेंट फ्लो करना तो उसका क्र rec jak le हैं मोटा तार करो तो कैसा तर यूज करोगे जिसका क्लोक के तार, और इस इससे पूरे पिक्सल जितना पिक्सल एगर 4K है तो 4096 में गेट होगा ठीक है जी तो उतना गेट के लिए आप हर हर होरिजेंटल नाइन में आपका यह तार निकल के यहां जाएगा ठीक है इससे भी जाएगा इससे भी जाएगा सभी सभी सिफ्ट रहिटर पर सारे सिंग्नल चाहिए सारे सिंग्नल मतला अगर क्लॉक चाहिए तो हर सिफ्ट रेश्टर को दो क्लॉक चाहिए सारा क्लॉक नहीं चाहिए यह ज्यादा क्लॉक इसलिए यूज करते हैं कि एक ही क्लॉक से आप सब को ड्राइड करोगो तो इस तार पर लोड बहुत बढ़ जाएगा ना कि इसलिए हम जाब क्लॉक हम लोग चार छह आठ आठ क्लॉक क्यों इस करते हैं ताकि ये कुछ चक्षन जो पैनल के ऊपर के हैं उसको दो क्लॉक से द्राइड कर दिये sure के बीच वाला सेक्षिन को अलग दो क्लोक से ड्राइब कर दिया है या अल्टरनेट ड्राइब कर दिया है आपको हर सिफ्ट रइस्टर को दो क्लोक चाहिए होता है या तो CLK 1 या CLK 2 जाएगा इसमें ठीक है या इसमें CLK 3 या CLK 4 जाएगा 2 लॉक क्या-क्या important क्या-क्या चीज़ है दो क्लोक एक वीजीएच एक वी चील और स्टीवी आप स्टीवी का सिगनल है तो ठीक है अभी मैं इस ब्लोक डाइरम को यहां पेक्स्लेंद ली करता हूं आपको बस दिखा रहाओं कि ये सब सब्सितराएच units उपुट जणरेेट करता है इंदर से भी और इधर से भी ठीक है इंद एतर से यह जुर बाला इसको अम लोग वह रहते हैं इस northwest cau department करने का मेरा परपस क्या है मैं आपको यह क्यों गेट लाइन बताना चाहता हूं कि गेट लाइन क्या देखें हिए गेट लाइन आपका डरेक्ट लॉक से इक अनेक्टर नहीं है अब ध्यान दो गेट लाइन इस सिफत राइस्टरअ का अऊश्ट रहिस्टरा का एउटपुतं है साहर 1 का यह और जी वन ठीक है इसका output होगा G2 इसका output होगा G3 उसी तरह यहां भी G1 आएगा G2 आएगा G3 आएगा तो यह जो gate line है वो एक clock से या VGH से या VGL से directly connected नहीं है इस shift register पर दो clock VGH VGL ठीक है या VGH और VGH even मिलेगा तो एक gate पर output generate होगा ठीक है तो यह जो तार ना यह इसको बोलते हैं वो scan line या gate line ठीक है वापस हम लोग अपने उस डाइराम को ड्रॉ करते हैं ठीक है अब आप यह समझे है कि gate line कौन सा यह जो gate का जो तार है वो directly clock से VGH से VGL से connected नहीं है वो shift register का output करता रही है ठीक है shift register का output करता रही है अब हम लोग एक double driven panel का block diagram बनाते हैं अभी तो मैंने आपको यह बता दिया कि gate line क्या है अब हम एक double driven panel के block diagram को बनाते हैं तो काफी integrated concept है लेकिन हम लोग एक एक करके सब चीस समझेंगे तो जो हमारा फिर मैं आपको बता रहा है कि हमारा एक pixel का diagram क्या है अब एक pixel मेरा आप समझो यह समझो आप एक pixel है यह है यह है यह है ठीक है अब यह जो ट्रैक है data का track यह मैंने आपको बता है यह कौफ के सियो जी से connected है ठीक है यह क्या है data ठीक है यह क्या है गेट गेट ठीक है जी गेट का line और यह क्या है आपका data source यह source होगा source आपका capacitor एक capacitor है इस capacitor में liquid crystal डाला हुआ है ठीक है इस capacitor है दूसरा पर जो voltage है वह source पर पहुंच जाएगा तो capacitor के दूसरे इंड पर voltage आपका पहुंच जाएगा और दोनों capacitor के बीच में वह liquid crystal है अब voltage आप vary करोगे तो liquid crystal का orientation vary करेगा ठीक है लेकिन capacitor के इस प्लेट पर voltage कब आएगा वह gate driver gate का signal determine करेगा अगर gate का पल्स अगर यहां पर आएगा तो यह जो data आ रहा ना वह capacitor के दूसरे एंड पर आ जागा और एक एंड तो इसको अलड़ी वीकॉम से connected है तो आप यह याद रखिएगा वीकॉम का क्या परपस है वीकॉम है capacitor का दूसरे एंड पर वोल्टेज फिक्स है वीकॉम अगर वीकॉम absent है तो कामी नहीं करेगा वाइड डिस्प्ले ठीक है क्योंकि वोल्टेज चाहिए तभी तो एलेक्ट्रिक फिल जनरेट होगा अब दूसरे क्या प्लेट पर जो वोल्टेज है वो कह का सिग्णल वो दो तरफ से आरा कूर बतार डाइड़ ब्रीवन और ड्रिवन का मतला होता राइड साइड से विए लेट से बहुत सैड़ेपी साईड का जो signal है वो right side से भी drive हो रहा है left side से भी drive हो रहा है क्योंकि यह double driven है ना दोनों तरफ आपका दोनों तरफ से signal जा रहा है gate का तो यह इधर से भी drive कर रहा है अचा यह दोनों तरफ से current आते न वो जुड के आते हैं एक pixel के gate पर समझ रहा है मतलब अगर यहां पर gate पर 10 Ampere का current आ रहा है तो 5 Ampere का current राइट साइड से है 5 Ampere का current आपका लेफ्ट साइड से है Double Dreaming का मतलब यह है कि एक पिक्सल के gate पर gate signal दुनों तरफ से drive हो रहा है back side से left side तो अब सवाल यह उखता है कि जब हमारा पैनल वर्क करता है आपका एक side एक side से work कर रहा है ठीक है जिए और दूसरे side से work नहीं करता है अपने flap निकाल लिया दूसरे side work नहीं किया तो आप उस case में क्या करते तो आप जो है इसके, एक बनेट, एक बार मैं ब्रिफली यहाँ पर सारा जो सर्कृट यह समझे लो कि आपका, यह क्लोक है, यहाँ पर क्लोक बना हुआ है, ठीक है, दो क्लोक है, दो क्लोक हो गया, एक VGH हो गया, एक VGL है, है, STV है, ठीक है, वीकॉम तो आपका दुनों तरब रहता है, और डाइटली कनेक्टड होता है, देखे, वीकॉम का कोई जाए रोल नहीं है, वीकॉम PCB से निकल के आया, सीधे यहाँ लग गया, ठीक है जी, वीकॉम जो है, सीधे PCB से आएगा, और हर पिक्सल के दूसरा नहीं पर जाके कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है, अब यहाँ पर है, यह CLK 1, 2, यह VGH, VGH, VGL, STV, ठीक है, और यह आपका ऐसे-ऐसे shift register बना, सपोज कि यह तीसरा नंबर shift register है, यहाँ से आ रहा है, ठीक है, इस पर आपको 2 clock मिल गया, एक VGH मिल गया, एक VGL मिल गया, STV मिल गया, STV सबसे उपर वालों को मिलता है, इसका output इसमें आता है, इसका output दूसरे के input में आता है, मैं एसा 3, shift register 3, STV जो signal है, हमेशा पहले वाले shift register पहीं जाएगा, यह आप ध्यान दीजेगा, जो भी STV का signal पैनेटर मिलेगा, STV का मतलब होता है, start vertical, ठीक है, अगले class में मैं आपको laser से panel का video दिखाऊँगा, उसमें दिखाऊँगा signal क्या, अभी यह theoretical class है, ठीक है, सबसे पहला shift register पहीं जाएगा, और जो पहला shift register का output है, वो दूसरे shift register में जाएगा, दूसरे का output तीसरे में जाएगा, तो 2 clock कोई भी मैंने क्या वहला shift register क्या चाहिए, दो clock चाहिए, constant voltage चाहिए, constant voltage क्या होता है, VGH, VGL या VGH odd या VGH even मैं आपको अगले class में बताऊँगा, या odd even का क्या concept है, भाई LC1, LC2 होता है, वह मैं VGH odd है, VGH, why VGH odd and VGH even is needed, तो वह frame inversion है, वह मैं अलग concept है, frame inversion, जब हम frame को invert करते हैं, कई तरीके से panel को drive किया जा सकता है, row inversion, frame inversion, column inversion, dot inversion, तो जब हम frame inversion का use करते हैं, तो हम लोग VGH odd, VGH even का use करते हैं, या LC1 या LC2 का use करते हैं, ठीक है, तो अभी मैं क्या बता रहा था आपको, double driven panel का मतलब है, यह जो pixel है, pixel के gate पे, gate का signal है, वह दुनों तरफ से मिल रहा है, राइट से मिल रहा है, लेट से मिल रहा है, यह जो राइट से वला है ना, वो यहां से मिलेगा देखो, यहां पर shift register बनाओगा, SR1, SR2, SR3 है, ठीक है, SR2 यहां बनाओगा, SR1 यहां बनाओगा, SR4, और यह कैसे बनाओगा, यहां पर सारे clock जा रहे होंगे, suppose करो दो clock है, CLK1, CLK2, VGH, VGL, ठीक है, यह सारे जाएंगे, तो यह हम तीसरा नमबर का pixel पर हम लोग बात कर रहे हैं, तीसरे line, तीसरा row पर जो pixel है, उसके बारे मैं बात कर रहा हूं, तीसरा row पर क्या जाएगा, CLK1 जाएगा, VGL जाएगा यह यहां से output generate करेगा, ठीक है, यह output आपका यह तार है, वो सेम तारे लिए, ठीक है, तो यह इधर से भी current आ रहा है, इधर से भी current आ रहा है, डबल driven का मतलग यह है, आप लोग हमे सारब बात कर रहे हैं, दूनाद़ मताहसे drive होता है, दूनाद़ मताहसे drive क्या हो रहा है, येट ड्राइवर दोन तर से ड्राइवर राइट साइड से भी लेफ्ट साइड से भी मैंला 5 अंपियर करेंट इधर से भी आ रहा है पिक्षिल को चाहिए जलने के लिए 10 अंपियर पिक्षल के गेट पे कितना थी ये 10 अंपियर ठीक है अब सपोज करो आपका पैनल आपने एक तरफ आपके पैनल में पिक्चर राइट साइड सही आ रहा लेट साइड सही नहीं आ रहा और सपोज करो यह पांडा का पचास इंच का पैनल है 50-inch पांडा CCPD 50 PV 5D या PV 6D इस तरह का मोडल आता पांडा में सपोज करो यह पांडल है जिसमें एक साइड डिस्प्ले है या लगी का 4K पांडल मालो आप जो लगी का 4K पांडल मालो जिसमें एक साइड आपका पिक्चर सही आ रहा वीडियो सही है दूस्य साइड आपका पि और आप राइंट साइड सही है सपोज करो राइंट साइड बिल्कुल परफेक्ट फाइन है लेप्ट साइड आपका खराब है ठीक है तो आप क्या करते हो आप लेप्ट साइड के सारे क्लोक को आप PCV पर कट करते हो या तो आप क्या करते हो इसके क्लोक को आप काड़ दे क्लॉक चाहिए वीजेट चाहिए वीजेल चाहिए जैसे यह आपने क्लॉक डिसकनेट किया या तो पीसी भी पे किया या अंदर लेजर से किया तो आपका यह सिफ्ट रिष्टर बंद बंद हो गया मला विदर चाहिए कोई करेंट नहीं आगा ना अब यह पीक्सल पो चाहिए दस अम्पिएज इसके गेट पर जब तर नहीं आगा यह मॉस्ट आक्टिवेट नहीं होगा तो इस पैसीटर यह जो पैस्टर फेंट पर गोल्टेज नहीं पहुंचेगा पीक्सल नहीं गलो करें आपने क्या किया है अपने को को काट दिया क सारा लोड मतलब यह जो अब यह टोटल जो दस अम्पेर है वह इधर से आना पड़ेगा तो एक तो हो गया कि इस पर लूड बढ़ गया चलो यह तो लूड बढ़ गया अलग चीज़ है लेकिन जैसे यह प्रॉबलम आपके जो राइट सब्सक्राइब काटा और शनक के अंदर बर्नी है इस साइड को बर्नी है जैसे इदर बर्निंग हो जाता है बर्निंग होने कराने है फिर दो होते हैं तो क्या होते हैं दूट्रियों स्वाइल सब्सक्राइब यह आपका सथने सी सर्छस को आरे और जो राइट सेड़ का रिये वो हम रजिस्टनु से अब यह क्रेंट राइट राइट से करने खीच रहा तो यह जो सब्सक्राइब का करेंड जो इधर खीचने लएगा यह इधर जाना चाहिए पूरा दस अंपियर यह कुछ दो तीन एमकिर यह इधर भी जाने लगएगा क्योंकि यह लेस रेजिस्टन्स पाथ मिल रहा है दिख़़ा है इसको इस पिक्सल के तुल्ला में लेस रेजिस्टन् पाथ हुन्हे करण यह जो आपका दस जो इसको राइट साइट से खिचना चाहिए लेट साइट श्यापने काठी दिया खो llev को अपने क्लों काठा यह स्ट रिस्ट्राइश के सब्सक्राइब कर दिया इसने सारा एंपियर वह राइट साइड चलेगा लेकिन चुकि इधर पैनल के निदर बरनी है आपने प्लॉक को काड़ दिया बरनी अभी अलड़ी मौझूद है ठीक है सब्सक्राइब करें यह जो यहां आना था उसमें से दो तीन वह इधर चला गया यहां पर क्या मिला साथ अंपियर आपका पिक्सल बगबगबगबग फ्लिक्रिंग कर रहा तो आपको होरीजेंटल लाइन दिखता है यह पिक्चर जोनों तरफ पिक्चर में आपको क्लारिट की नहीं दिखती है ठीक है सेम नहीं दिखता है तो यह क्यों हो रहा डू टू डिफ्रेंस इन रेजिस्टेंस आपका इस तरफ रेजिस्टेंस ज्यादा है इस तरफ रेजिस्टेंस कम है हम इस रेजिस्टेंस को कंपंसेट करना पड़ेगा मुझे इस रेजिस्टेंस को कं कानी काना है यहां पर कोई rasa करएंगे वोल्टेस को प्लेकों करेंगे यह इसको घ्टाएंगे जैसे हिनों के उपर प्ले करेंगे हम तो एकल करते हैं और यह जो दो तीन एंप्याल opacity ऌर यहली लेकज इसको हमेद रॉपेफेंट करेंगे हमारा problem solve थो आप टी practitioners इस वी घ विजम को ओंस्टैंट वोल्टेज है उसके उपर उन प्ले करते हैं । आवसी मैं आपको next वीडियो में दिखाऊंगा बताओंगे आपको कि panda के पैनल पे कैसे हम लोग करते हैं do करना वह तो करेंड अलोड़ी आपका लेक्व रहा है उस करेंड को में रोकना उस करेंट को में कैसे कैसे रोख सकते हैं जब हम रेजिस्टन्स को कमपनसेट करें रेजिस्टन्स कैसे कमपनसेट कर सकते हो आप रेजिस्टन्स कमपनसेट होगा वुल्टेज को वैरी करके क्योंकि वुल्टेज वीजिएच वीजिएल जो आपका वुल्टेज आ रहा इसी को वैरी करोगे कि देखो रेजिस्टन्स तो आप लगा नहीं सकते हो लुटेज को वैरी करके तो रिस्टन्स को वैरी कर सकते हैं तो यह जो सारा हम जो मौडिफिकेशन करते हैं कि पांडा गयाप क्या करते हैं हम लोग वीजियल वीजियल सारे क्लोग को काट देते हैं वीजियल को भी पीसीव साइशेक काट करके उसको जो अपना एवी डीडी वोल्टे होता उसके साथ कनेट कर रहते हैं तो आपका होरिजेंटल लाइन चला जाता है ठीक उसका कॉंसेप्ट यह है को है कि कяти अब त्यूरी पर जाओं खरोड़ इसका प्रेक्टिक अपलिकेशन सप्थरक यहिंछ सकते हैं के त्यृत को लोग करना पड़ेगा वीजियल को हाइए करना पते रखेंदीन में पांडवेजियल को कम करेंगे की के में पन्डे का पनलट बॉसने वीजियल को हाई कर सभबते हैं थीक 11 सारा कुछ राकश कॉंस्टंट और बल्टेज को व्ले करते हैं है इसका Census डयीस सब्दम अलैक का सिप यह कॉरे लोक Ο इस पिक्सल पर होके समझी है आपको इसके सारा फॉल्ट शुमिजमीर जाई है अब Knowledge अगर आप वीडियो के व्रेम हर्ज को इसको हम स्लो कर दें अगर 120 को एक हर्ज कर दें तो आपको दिखने लाया कि क्या है लीजर मशीन उसके पास होता है वो आपिस्ता है कि कैसे दिखेगा तो हम ईसा प्लिकरीं कर रहा तो और उसको स्लो मोशन में बिलकुल स्लो मोशन में आपको ऐडिया लगे है कि कहां से फॉल्ट हारा है किस लाइन से फॉल्टार थैक है तो इस सब चीज को अधियो को करेंगे कई के हम लोग तर पर टम करें तो मिटर्म करने के दो तरीके हैं क्वाइग धिल को डीपेंड करता पैनलर आपका तो मनुक्या नेक्स वीडियो में कंटीनीु करेंगे इसורה एक तीक को